आज की इस वीडियो में हम लोग VRIO Framework के बारे में डिस्कस करेंगे कि VRIO Framework क्या होता है और इसके बाद इसको हम लोग एक example के मदद से भी समझेंगे जिससे हमें ये पूरा समझ में आ जाए। ओके, तो VRIO Framework का जो फुल फॉर्म होता है, वी से होता है Valuable, are से होता है Rare, आई से होता है Imitability एंड ओ से होता है Organization. तो सबसे पहले हम इसका मीनिंग को समझते हैं जिससे हमें एक आइडिया लग जाए कि ये Framework बेसिकली किस लिए यूज़ किया जाता है और ये एक्चुअली होता क्या है, राइट। तो VRIO Framework जो है वो एक Resource बेस्ड स्ट्रैटेजी है, मतलब इस स्ट्रैटेजी को कंपनी यूज़ करती है जिससे वो पता लगा पाए जो भी resources उनके पास अवेलेबल है, क्या उन रिसोर्स की मदद से वो long term competitive advantage develop कर सकती है या नहीं। ओके, तो VRIO Framework किस लिए यूज़ किया जाता है? To assess the competitive advantage, कि जो भी competitive advantage, क्या हमारे पास कोई competitive advantage है जो resources हमारे पास अवेलेबल हैं। तो इसमें टेंजिबल रिसोर्स और इनटेंजिबल रिसोर्स दोनों टाइप के रिसोर्स को कंसीडर किया जाता है। ओके, तो चलिए इसे हम लोग पहले समझते हैं और इसे इसके बाद हम लोग इसे एक example से भी समझेंगे, उसे अलाइन कर देंगे। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट क्या आता है, Valuable. मतलब आपके पास जो भी resources है आपके Organization में, क्या वो Valuable है? क्या वो कस्टमर को कोई फ़ायदा पहुंचा रही है? क्या वो आपके सर्विस को इम्प्रूव कर रही है? अगर इसका जवाब हाँ है तो इसका मतलब आपका जो रिसोर्स है वो Valuable है। मतलब ये भी हो सकता है कि आपके पास जो रॉ मटेरियल है वो इतने अच्छे क्वालिटी का है कि दूसरे दूसरों के पास वो रॉ मटेरियल नहीं है, अगर है भी तो बहुत सीमित लोगों के पास है। ओके, तो ये बताता है कि आपका resources कितना Valuable है। या इसको हम लोग एक और example समझ सकते हैं कि एक कंपनी के पास बहुत अच्छे स्किल्ड एम्प्लॉयज़ हैं, मतलब वो आई I am बहुत बड़ी कंपनी है और आई I am या आई I T होते हैं, तो इन इन जगह से वो या पीपल को रिक्रूट करती है, एम्प्लॉय को रिक्रूट करती है। तो वहाँ वहाँ से जो अगर कंपनी रिक्रूट करेगी तो डेफिनेटली वो लोग काफ़ी अच्छे होंगे, right, as compare to the normal colleges से जो ग्रेजुएट होते हैं। तो उनका जो एम्प्लॉय है वो Valuable है, राइट, क्योंकि वो हेल्प करेगा सर्विस को बेटर बनाने में। ओके, तो Valuable होने से क्या होता है? Valuable होने से आप डिफ्रेंसिएशन क्रिएट कर सकते हो और आपका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है ना वो धीरे धीरे कम हो जाता है क्योंकि इफिशियंसी आती है प्रोसेस में। ओके, तो resources आपका अगर Valuable है आप फर्स्ट स्टेप पास करते हो। सेकंड स्टेप आता है Rare. तो आपके पास जो resources है क्या वो Rare है? अब आप अकेले तो नहीं हो ना जो आई I T या आई I am से आ, लोगों को रिक्रूट कर रहे हो, तो आपके पास resources valuable तो हैं लेकिन Rare नहीं है। ओके, क्योंकि को, कोई भी बड़ी कंपनी वहाँ से जाके आ, लोगों को मतलब एम्प्लॉय को रिक्रूट कर सकती है। तो सेकंड में हम लोग चेक करते हैं कि जो भी resources हम लोगों के पास अवेलेबल है क्या वो Rare है।
यहाँ पे लिखा हुआ है एनी रिसोर्सेज बोथ टेंजिबल और इंटेंजिबल, कोई भी रिसोर्सेज हो या वो टेंजिबल हो या इंटेंजिबल हो, which may be acquired by one or only a few organization could also be considered rare. मतलब अगर कुछ ऑर्गेनाइजेशन ही उस रिसोर्सेज को अवेलेबल अवेलेबल कर सकती है तो उसे भी हम लोग Rare कंसीडर करेंगे। If organization have equivalent resources और capabilities this will end in competitive parity. तो अगर ऑर्गेनाइजेशन के पास क्या है कि जो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के पास है वही रिसोर्सेज हमारे पास भी है, तो ये क्या होगा, कंपटीशन को बढ़ाएगा, कम नहीं करेगा। और VRIO VRIO Framework की मदद से हम ये जानना चाहते हैं कि क्या हम competitive advantage डेवलप कर सकते हैं या नहीं, हम लोग अपने कॉम्पिटिटर से कितने आगे हैं। ओके, तो जो भी रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल है क्या वो Rare हैं, तो ये सेकेंड क्वेश्चन आपका आता है। अगर आपका जो भी रिसोर्सेज है, रॉ मटेरियल है, अगर वो Rare है, आपका ये स्टेप भी पास होता है। थर्ड स्टेप आता है लो इमिटेबिलिटी। लो इमिटेबिलिटी मतलब क्या हो जाता है, आपका रिसोर्स क्या होना चाहिए, लो imitable होना चाहिए। मतलब आपने एक चीज़ बनाया और ये सक्सेस मिल गया आपके उस चीज़ को, ओके, अब इसको देख के दूसरे ऑर्गेनाइजेशन भी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन ने भी इस चीज़ को कॉपी कर लिया, तो अब कॉपी कर लिया तो आपके लिए तो फिर कुछ बचा नहीं ना, ना काफ, काफ़ी शॉर्ट टर्म के लिए आपका ये competitive advantage था। तो इससे क्या पता चलता है कि अगर आपका रिसोर्स Valuable भी है, Rare भी है, बट अगर ईजिली imitable है, ईजिली कोई इसे कॉपी कर सकता है, तो ये क्या होता है, ये आपका लॉन्ग टर्म competitive advantage नहीं दे पाएगा। तो आपका जो रिसोर्सेस है वो लो imitable imitable होना चाहिए। मतलब आपका जो जो भी रिसोर्सेस है वो ईजिली कॉपी कोई ना कर पाए, उसका कोई सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट ना बना के तैयार कर दे। ओके, तो ये होता है लो imitability. फिर क्या आता है, ऑर्गेनाइज टू कैप्चर वैल्यू। अगर जो भी रिसोर्सेस है वो प्रॉपर ऑर्गेनाइज नहीं है तो आप उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं कर पाओगे, राइट। इवन अगर आपके पास बहुत ही अच्छे रिसोर्सेस थे, Valuable भी थे, Rare भी थे, लो imitability भी थे, मतलब कोई आसानी से कॉपी भी नहीं कर पा रहा था, बट आप जो हो आप उसे सही से ऑर्गेनाइज नहीं कर पाए उस रिसोर्स को। मतलब आपके पास एक अच्छी टीम थी, वो अच्छे उनके पास नॉलेज भी थी और ईज़िली से वो उतने एक्सपीरियंस पीपल किसी को मिलते भी नहीं है, तो लो imitable लो imitability भी था, लेकिन आप उन सभी को अच्छे से जिस जॉब में वो अच्छे हैं वो नहीं दे पाए, आप उनको अच्छे से ऑर्गेनाइज नहीं कर पाए, तो ये आपका जो पूरा मेहनत था ना पूरा बेकार हो जाएगा। तो आपका जो रिसोर्सेस है वो ऑर्गेनाइज्ड भी होना चाहिए। जो भी सिस्टम है ऑर्गेनाइजेशन में, जो भी प्रोसेस है वो उस प्रोसेस वो प्रोसेस इस तरीके से होने चाहिए जिससे उस रिसोर्स का ज़्यादा से ज़्यादा एडवांटेज लिया जा सके। ओके, तो अब हम लोग इसे एक example के मदद से समझते हैं। चलिए हम लोग example लेते हैं।
एप्पल का। Okay, Apple company valuable में हम लोग ब्रांड आइडेंटिटी भी ऐड कर सकते हैं। उसका ब्रांड काफ़ी, ब्रांड काफ़ी अच्छा है, राइट। ब्रांड काफ़ी, लोग अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा है, ब्रांड लॉयल्टी काफ़ी ज़्यादा है, अच्छे प्रोडक्ट ऑफर करती है, Valuable प्रोडक्ट ऑफर करती है, कस्टमर काफ़ी खुश रहते हैं। तो जो भी वो ऑफ़र कर रही है वो उससे कस्टमर खुश है, राइट। मतलब जो भी प्रोडक्ट वो बेच रही है, जो भी जो भी प्रोडक्ट वो ऑफ़र कर रही है वो Valuable तो है। ओके, तो ये पहला चीज़ में पास करती है एप्पल। क्या वो Rare हैं? बिल्कुल। आईओएस का पूरा डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है और एंड्रॉयड का पूरा डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये Rare भी है। तो सेकंड वाला जो स्टेप था वो भी पास करती है। थर्ड में क्या आता है, इम imitability. तो ईज़िली कोई भी इसे कॉपी नहीं कर सकता है, राइट। कॉपी करना मुश्किल नामुम-, नामुमकिन नहीं है, बट अब बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कोको कोला का जो टेस्ट आता है उसको भी कॉपी करना बहुत ही मुश्किल है। वैसे ही जो आईफोन, आईफोन, आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम है, आईओएस जो है, तो उसे भी कॉपी करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो यहाँ पे भी उन्हें लो imitability भी मिल जाती है। तो तीनों चीज़ उन्होंने पास कर लिया। क्या वो जो भी resources इनके पास है वो प्रॉपरली organised है क्या? बिल्कुल organised है। उनके पास वैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है, वैसी टेक्नोलॉजी है जिससे जो भी resources उनके पास है वो उनको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ कर पाती है और कस्टमर को दे पाती है, जिससे कस्टमर भी बेचारा खुश रहता है। तो इस example की मदद, इस Model की मदद से हम लोगों ने सबसे पहले क्या डिस्कस किया कि VRIO Framework होता क्या है, long term competitive advantage company कैसे बिल्ड कर सकती है इससे, और उसके बाद हम लोगों ने किसका example लिया, आईफोन का, और उससे हमें पता चला कि बिल्कुल आईफोन VRIO Framework में बिल्कुल पास करती है, वो उसके पास a long term competitive advantage है, कोई ईजिली उनको लाइक कॉम्पीट नहीं कर सकता, इसलिए उनको बीट नहीं कर सकता, राइट। तो ये था Resource based theory का VRIO Framework। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, नहीं लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिए। Thank you.